60 मिलियन व्यू मिला है इस वीडियो को। एक reels का व्यूज देखो 1.5 मिलियन है। हेलो दोस्तों, welcome to a new video. दोस्तों अगर आपका facebook page ग्रो नहीं हो रहा है, जो भी कंटेंट बना रहे हो उसका व्यूज नहीं आ रहा है, reels वीडियो हर एक चीज अपलोड कर रहे हो, फोटो भी अपलोड कर रहे हो, स्टोरी भी डाल रहे हो, लेकिन आपका पेज ग्रो नहीं हो रहा है, तो आज इस वीडियो पर ऐसा कंटेंट के बारे में मैं बात करने वाला हूँ। अगर उस टाइप का कंटेंट को आप अपने facebook page या प्रोफाइल पर लगाओगे, यानी कि उस टाइप का कंटेंट के ऊपर आप काम करोगे, तो आपका पेज आगे जाने का चांसेस है। जैसे दूसरे का जा रहा है वैसे भी आपका ही जाएगा। आज का कंटेंट बहुत ही खास है, लेकिन आपको मेहनत करना पड़ेगा। मेहनत करने से आपका बूस्ट बहुत जल्दी होगा। फेसबुक आपको एक बार बूस्ट दे देगा, लेकिन नेक्स्ट टाइम के लिए आपको काम करना पड़ेगा। तो देखो सामने एक facebook page मैंने ओपन कर दिया। इस पेज का नाम है कुमार रवि और इसका फॉलोअर्स का देखो 47 के फॉलोअर्स, ठीक है। और इसके नीचे मैं जाऊंगा और देखूंगा इस पेज के अंदर क्या क्या है। बेसिकली एक प्रोफाइल है, इसको प्रोफेशनल मोड में कन्वर्ट किया गया है। ये जो बच्चा है, सॉरी ये जो भाई है, reels अपलोड करते हैं। इनका reels का व्यूज देखो चौदह हज़ार, अठारह हज़ार, बीस हज़ार, अट्ठाईस हज़ार। मैं मार्क करके एक बार दिखा देता हूँ। देखो यहाँ पर देखो चौदह हज़ार है, ठीक है, यहाँ अट्ठाईस हज़ार है, ठीक है, ग्यारह हज़ार, ग्यारह हज़ार है, बीस हज़ार है। आगे जाकर देखते हैं, देखो तेईस हज़ार। देखो बीच में एक reels का व्यू 1.5 मिलियन है। आगे मैं जा रहा हूँ, उसके बाद दिखाऊंगा कि इस पेज के अंदर ऐसा क्या चीज़ है जो इनका इस भाई की इतना ज़्यादा व्यूज आ रहा है। उसके बाद देखो ये जो एक 1.5 मिलियन था, उसके बाद दूसरा देखो यहाँ पर भी 1.5 मिलियन है, 32.6 के है, 4.9 के, 21.5 के। आगे जाकर देखते हो और भी मिलियंस में व्यूज है कि या नहीं। आगे जाकर, आगे जाकर देखो 1 मिलियन तो नहीं है, सॉरी 1 मिलियन तो नहीं है, लेकिन वो पर 91 के है, ठीक है। और भी आगे जाऊंगा, और भी आगे जाकर, आगे जाकर 1.4 मिलियन है। देखो इस वीडियो का देखो 1.4 मिलियन है। और भी आगे जाऊंगा, और भी आगे जाकर देखो इस वीडियो का देखो 60 मिलियन व्यू मिला है इस वीडियो को। तो चलो एक बार इस वीडियो को प्ले करके देखते हैं इस वीडियो के अंदर है क्या। तो ये जो भाई बनाते हैं reaction video बनाते हैं, साइड में एक दूसरे का क्लिप है और दूसरे साइड में उनका खुद का क्लिप है। जो भाई का पेज है उसी भाई का ही है। सिंपल सी एक रील है। इनका टाइटल क्या है भाई, पुलिस वाला पर भी भरोसा ना है। दो इमोजी लगा हुआ है और इनका टाइटल भी लगा हुआ है, नीचे टैग्स भी लगा हुआ है। और ये जो है कितना शेयर हुआ है, देखो मैं बार बार बताता हूँ ना कि शेयरेबल कंटेंट अपलोड करो, शेयरेबल कंटेंट अपलोड करो। तो देखो 14 के शेयर हुआ है, चौदह हजार शेयर हुआ है, 690 के इसका लाइक्स है, कमेंट है 3.4 के और स्टार मिला है एक। और ये जो पेज है मोनेटाइज भी है, इसको मैंने चेक किया। तो इस टाइप का कंटेंट को अपलोड करके आप अपना पेज या प्रोफाइल को मोनेटाइज भी कर सकते हो। तो जितना जल्दी हो सके इस टाइप का कंटेंट को अपलोड करो, आगे जाकर आपको बहुत reels आपको देखने को मिल जाएगा जिसका व्यूज बहुत ही ज्यादा है। तो चलो अगर वीडियो सेक्शन पर जाकर देखते हैं। वीडियो सेक्शन पर इनका ज़्यादा वीडियो नहीं है, सिर्फ दो ही वीडियो है, एक सात सेकेंड का है, दूसरा पंद्रह सेकेंड का है, लेकिन व्यूज़ भी उतना अच्छा नहीं है। इसका मतलब क्या है, सिर्फ reels बनाकर आप पैसा कमा सकते हो फेसबुक से। लॉन्ग वीडियो अपलोड करो या ना करो, जो भी reels बना रहे हो उसको अच्छे से बनाओ और reaction video बनाकर भी आप अपने पेज या प्रोफाइल को मोनेटाइज भी कर सकते हो। यूट्यूब पर ऐसे ही किसी भी पेज पर, चैनल पर एड्स चलते हैं जो मोनेटाइज नहीं है, लेकिन फेसबुक पर ऐसा नहीं है, जो पेज मोनेटाइज है सिर्फ उसी पर ऐड चलते हैं। और इसका प्रूफ मेरे पास भी है, मैं स्क्रीनशॉट लिया था इनका, जो साठ मिलियन वाला वीडियो था ना, वही वीडियो मेरे पास आया था। उस वीडियो को मैंने देखा, बहुत ज़्यादा रिएक्शन है, बहुत ज़्यादा शेयर है, इसलिए वहाँ पर देखते देखते मेरे पास एक ऐड भी आ गया था और उसी दौरान मैं एक स्क्रीनशॉट भी लेकर रखा था। तो इसका मतलब हुआ इस टाइप का कंटेंट को अपलोड करके आप facebook page या प्रोफाइल को मोनेटाइज भी कर सकते हो, पैसा भी कमा सकते हो, अपना ब्रांड भी बना सकते हो। reaction video बनाने के लिए कुछ रूल्स भी है, उसको भी आपको फॉलो करना पड़ेगा। अगर रूल्स को फॉलो करके आप अपना कंटेंट को अपलोड करोगे तो आप ग्रो करोगे। तो चलो आप बात करते हैं reaction video को बनाते कैसे है। reels का जो reaction video होता है यानी कि रिमिक्स वीडियो, उसका रूल्स क्या है, फेसबुक ने उसका रूल्स को क्या बनाया। फेसबुक बता रहा है कि आप जिस reels से कमाना चाहते हो वो reels पब्लिक reels होना चाहिए, यानी कि आप पब्लिक के लिए बनाओगे तभी जाके वो मोनेटाइज होगा। और जो reels बना रहे हैं अगर उन्होंने परमिशन दिया रिमिक्स करने के लिए, वहाँ पर रिमिक्स करने का ऑप्शन है, तभी आप उस reels से रिमिक्स बना सकते हो, वरना उस वीडियो को डाउनलोड करके रिमिक्स करना पड़ेगा। लेकिन इस चीज़ से जो वीडियो को डाउनलोड करके रिमिक्स करना कर भी सकते हो, टेस्ट भी कर सकते हो, लेकिन ज़्यादा फायदा होता है डायरेक्ट वीडियो से। तो यहाँ पर फेसबुक ने बता रहा है आप अपने गैलरी से भी फोटो वीडियो को लेकर reaction video बना सकते हो या फेसबुक से लेकर भी बना सकते हो। दूसरा, जब भी पोस्ट को आप reaction video के हिसाब से बना रहे हो तो रिमिक्स का ऑप्शन पर दबाना। नंबर थ्री, जब भी reaction video को बना रहे हो तो वहां पर आपको additional photo, video, image, sound को ऐड करना पड़ेगा, ज़रूरी है, नहीं तो copyright का इशू आ सकते हैं। अगर मेरे वीडियो को आप अभी रिएक्शन बनाओगे तो साइड में मेरा वीडियो रहेगा, दूसरी साइड में आपका वीडियो रहेगा, इस चीज़ से आपका काम चल जाएगा। या जब आप उस वीडियो को बना रहे हो तो उसका साउंड को भी चेंज कर दीजिएगा, तो सब प्रॉब्लम खत्म हो जाएगा। चौथा जो है, reels अपलोड करने के समय वहां पर एक ऑप्शन दिया जाएगा कि आपके reels से कोई रिमिक्स कर सकता है क्या नहीं और कौन देख सकता है, तो पब्लिक रखना और उसको भी ऑन करके रखना। और यहाँ पर कुछ लिमिटेशंस भी है, जिन्होंने वीडियो को अपलोड किया था अगर उसके वीडियो या reels के लेकर आप रिमिक्स वीडियो बना रहे हो तो अगर वो यानी कि ऑनलाइन से वीडियो को लेकर वीडियो को बना रहे हो, रिमिक्स कर रहे हो, तो वो अगर वीडियो को डिलीट कर देगा तो आपका reels भी डिलीट हो जाएगा। अगर वो साउंड को चेंज करेगा, अगर आप उसी का साउंड को लेकर काम कर रहे हो तो आपका भी साउंड चेंज हो जाएगा। अगर उसके वीडियो के ऊपर कोई भी रेस्ट्रिक्शंस वगैरह लगता है तो आपके वीडियो पर भी लग सकते हैं। जब भी रिमिक्स कीजिएगा सोच समझ कर कीजिएगा कि उस वीडियो पर रिमिक्स बनाने में फायदा क्या है या नहीं है। इसीलिए मैं बता रहा हूँ, कभी कभार आप ऑफलाइन वीडियो से भी रिमिक्स वीडियो को एडिट करके फेसबुक पर अपलोड कर सकते हो। तो रिमिक्स वीडियो को कैसे बनाया जाए आप उसके बारे में बात करते हैं। दोस्तों ऑनलाइन रिमिक्स वीडियो बनाने के लिए रील से रिएक्शन या रिमिक्स वीडियो बनाने के लिए पहले जिस रील से आप बनाना चाहते हो उस reels को ढूंढ लो। पहले reels को प्ले कीजिए कि उस रील से रिमिक्स होगा क्या नहीं, क्योंकि हर एक रील से रिमिक्स नहीं होता है। जो पब्लिश कर रहे हैं अगर वो रिमिक्स का ऑप्शन को डिसेबल करके रखता है तो आप उस वीडियो से रिमिक्स को नहीं बना पाओगे। reels को प्ले करने वक्त नीचे साइड में एक ऑप्शन आपको दिखने को मिलेगा, ये जो three line sorry three dots, इस डॉट पर आप टैप कीजिए तो वहां पर आपको रिमिक्स का ऑप्शन दिखने को मिलेगा। इस वीडियो पर रिमिक्स का ऑप्शन शो नहीं हो रहा है, यानी कि इस रील से मैं रिमिक्स वीडियो नहीं बना पाऊंगा। अगर आप नहीं बना पा रहे हो लेकिन उस रील से आपको बनाना है तो उस reels को डाउनलोड करके रिमिक्स वीडियो बनाकर अपलोड कर दो, ठीक है। और उसका जो सॉन्ग या म्यूजिक है उस समय reels का अपलोड करने वक्त वहां से म्यूजिक को सिलेक्ट करके डाल दो, जैसे आप नॉर्मली reels को अपलोड करते हो, ठीक है। तो दूसरा एक reels को देखते हैं, चलिए इस reels को देखते हैं। हाँ, तो चलो इसको पहले पॉज कर देता हूँ, उसके बाद वो थ्री डॉट्स पर मैं टैप करूंगा और यहाँ पर एक ऑप्शन मुझे दिख रहा है कि remix this reel, create a reel that plays at the same time और add it to the end. आप वीडियो के एंड में भी क्लिप को ऐड कर सकते हो या साथ में भी इसको भी चला सकते हो। तो यहाँ पर जैसे मैं टैप करूंगा तो देखो एक ऑप्शन दिखाई देगा। साइड में मेरा बैक कैमरा ऑन है, इसीलिए बैक कैमरे में मेरा जो कैमरा स्टैंड है, ट्राइपॉड है, वो शो हो रहा है और साइड में ओरिजिनल क्लिप शो हो रहा है जिनका reels के साथ मैं रिमिक्स करना चाहता हूँ, ठीक है। उसके बाद देखो लेआउट दिया गया है कि कौन सा लेआउट पर आपको काम करना है। देखो यहाँ पर एक लेआउट है, लेआउट का ऑप्शन है, यहाँ पर टैप करके आप लेआउट को चेंज कर सकते हो, यूज एज क्लिप या रिकॉर्ड विथ। अगर आपको इसके साथ रिकॉर्ड करना है तो यहाँ पर आप सिलेक्ट करके रखो, अगर आपको इसको एज ए क्लिप यूज करना है तो इसको यहाँ पर टैप करो, ठीक है। उसके बाद आप अपना काम को चालू कर सकते हो। यहाँ पर ऑडियो को भी आप चेंज कर सकते हो, अगर इसका ऑडियो को लेना है तो उसी को रहने दो, अगर चेंज करना है तो चेंज म्यूजिक पर टैप करके आप म्यूजिक को चेंज भी कर सकते हो। अगर म्यूजिक को रिमूव करना है तो यहाँ पर टैप करके म्यूजिक को रिमूव भी कर सकते हो। उसके बाद अगर आपको कैमरा को चेंज करना है, फ्रंट कैमरा ऑन करना है तो यहाँ पर क्लिक करके आप कैमरा को चेंज भी कर सकते हो। तो इस तरीके से रिमिक्स वीडियो को बनाया जाता है। रिमिक्स reels या वीडियोस का रीच बहुत ही ज्यादा है, जितना जल्दी हो सके इस काम को चालू कर दो, ads on reels मिल जाएगा। तो आज का वीडियो यहीं तक। अगर वीडियो को अच्छा लगा वीडियो को लाइक करो और अपना फेवरेट पर्सन के साथ शेयर करो। Thank you so much.